साथियों नमस्कार, मैं हरिश्चंद्र बरनवाल। Jharkhand के पूर्व मुख्यमंत्री HemantSoren की गिरफ्तारी के बाद खुद सोरेन और JharkhandMuktiMorcha अचानक से आदिवासी भावनाओं की बात कर रही हैं। ये सारे लोग कर रहे हैं, लेकिन बड़ा सवाल यह है दोस्तों कि सत्ता में रहते हुए HemantSoren की सरकार को आदिवासी हितों की कितनी चिंता सताई। जब आपको मैं दोस्तों रिसर्च दिखाऊंगा तो पता चलेगा और यह सवाल भी उठेगा कि क्या Jharkhand में आदिवासी हितों का ख्याल रखा जा रहा था या फिर इस्लामिक संस्कृति को बढ़ावा दिया जा रहा था। आपको यह खबर पता ही है दोस्तों कि Jharkhand के मुख्यमंत्री HemantSoren को ED ने जमीन घोटाले में गिरफ्तार कर लिया है। घोटालों से अवैध कमाई करने वाले HemantSoren तीसरे मुख्यमंत्री हैं, आरोप है जो उन पर, जिन्हें गिरफ्तार किया गया है। इनसे पहले HemantSoren के पिता ShibuSoren और MadhuKoda को मुख्यमंत्री रहते भ्रष्टाचार के मामलों में गिरफ्तार किया गया था। और गिरफ्तारी के बाद HemantSoren का दोस्तों एक वीडियो सामने आया जिसमें वो बहुत लंबी चौड़ी बातें कह रहे हैं और खास करके वो आदिवासी हितों को ही उठाते हुए दिख रहे हैं। एक बार छोटा सा बयान सुनाता हूं, सुन लीजिए।
एक आदिवासी अपने ताकत के बल पर जीतकर सरकार बनाकर राज्य की जनता का सेवा कर रहा था। आज लगता है ये वक्त अब मेरे लिए खत्म हो रहा है। अब एक नई लड़ाई हमें लड़नी पड़ेगी ऐसे सामंती विचारों के साथ और ऐसे तंत्रों के साथ जो निर्दोष लोगों को, गरीब, निर-, निरीह आदिवासी, दलित, पिछड़ों के ऊपर जो अत्याचार करते हैं, उनको मजबूत भी करेंगे और उनके लिए संघर्ष भी करेंगे।
अब जाहिर है दोस्तों, HemantSoren के गिरफ्तार होते ही उनकी पार्टी JharkhandMuktiMorcha ने इसी मुद्दे को उठा लिया। राज्य के आदिवासी समाज की भावनाओं को बरगलाने के लिए आदिवासी संगठनों की तरफ से राज्य में बंद की घोषणा कर दी। लेकिन गिरफ्तार मुख्यमंत्री HemantSoren ने पिछले चार सालों के दौरान क्या किया, ये एक बहुत बड़ा सवाल है और इसीलिए ये रिसर्च की जरूरत पड़ी है दोस्तों। आदिवासी समाज के हितों को नुकसान पहुंचाने की न सिर्फ नीतियां बनाई, बल्कि आदिवासी संस्कृति को खत्म करने के लिए राज्य में इस्लामिक संस्कृति को हावी होने का पूरा मौका दिया। HemantSoren ने आदिवासियों की संस्कृति को खत्म करने के लिए राज्य में एक खतरनाक सोच को बढ़ावा दिया, जो ये मानता है कि आदिवासी हिंदू नहीं है।
आपको जो भी बात कह रहा हूं ना, वो मैं मीडिया रिपोर्ट भी दिखा रहा हूं। HemantSoren की ये सोच और इस सोच पर बनाई गई नीतियों ने राज्य में इस्लामिक संस्कृति को आदिवासियों के ऊपर थोपने का काम किया। इससे राज्य के आदिवासी समाज के रीति रिवाज और परंपराओं का भविष्य खतरे में पड़ गया है। आपको बयान सुनाया ना, इसीलिए सारी चीजें जो आदिवासी से जुड़ी हुई हैं वो दिखा रहा हूं। HemantSoren जिस जमीन घोटाले में गिरफ्तार किए गए हैं, वो घोटाला पूरे राज्य में बड़े पैमाने पर चल रहा है, जिसके तार राज्य में पनप रही इस्लामिक संस्कृति से जुड़े हुए हैं। आदिवासी बहुल राज्य होने के कारण Jharkhand में एक समस्या है, जमीन बेचने और खरीदने पर कई तरह की कानूनी पाबंदियां लगी हुई हैं, लेकिन इन जमीनों का फर्जी कागज बनाकर बड़े पैमाने पर जमीन गैर आदिवासियों को बेचा जा रहा है और इन जमीनों को सबसे अधिक Bangladesh से अवैध रूप से घुसने वाले मुस्लिम खरीद रहे हैं, जिसकी वजह से राज्य के कुछ जिलों की आबादी में मुस्लिमों की संख्या बहुत तेजी से बढ़ी है। जब Jharkhand राज्य साल 2000 में बना था, तब इन जिलों में आदिवासियों की आबादी अधिक थी। आज यहां मुसलमानों की संख्या आदिवासियों से अधिक हो चुकी है। और मैं इस आर्टिकल के हवाले से दिखा रहा हूं राज्य के कुछ जिले, भोगनंदी, ये आदिवासी स्वतंत्रता सेनानी सिद्धो और कान्हो मुर्मू की जन्मस्थली है। आप जानते हैं ना, आदिवासियों के लिए वो भगवान समान है। आज यहां 50% मुसलमान है। पाकुड़ साल 2000 में यहां 35 से 37% मुस्लिम आबादी थी, आज यह आबादी 65% हो गई है। साहिबगंज के उधवा में आज 90% आबादी मुस्लिमों की है। और इसी तरीके से गोड्डा, बसंत राय, मार्गो, मुंडा में मुसलमानों की आबादी 50% तक पहुंच चुकी है। और जो ये कह रहा हूं ना, सब इस आर्टिकल में मिलेगा आपको। भाजपा के सांसद जो तेज तर्रार हैं NishikantDubey, उन्होंने ये जानकारी दी है। इसमें, इसमें Dumka जिला राज्य में इस्लामिक जिहाद का केंद्र बन गया है, जहां से राज्य में इस्लामिक संस्कृति को फैलाने के लिए इस्लामिक संगठन बड़े पैमाने पर सक्रिय हैं। HemantSoren की सरकार के 5 सालों के दौरान Jharkhand PFI और आईएसआईएस का सबसे बड़ा केंद्र बन गया। कई रिपोर्टें आ चुकी हैं दोस्तों इसमें, इसीलिए सारी चीजें आपको बता रहा हूं। यहां से देश के अलग-अलग राज्यों में काम करने के लिए फंड भेजा जाता है। कितना बड़ा केंद्र बन गया। आरोप है कि ये सब HemantSoren की सरकार ने खुलेआम करने की छूट दी, जबकि इन संगठनों पर 2018 में पाबंदी लगा दी गई थी।
यानी पाबंदी के बावजूद भी इन संगठनों को काम करने का पूरा माहौल सरकार ने दिया। और सरकार कौन है हम जानते हैं। अभी हाल ही में एनआईए ने Jharkhand के आईएसआईएस मॉड्यूल के गिरफ्तार आतंकियों के खिलाफ दायर चार्जशीट में कहा है कि ये मॉड्यूल वॉइस ऑफ हिंद और वॉइस ऑफ खुरासान के प्लान पर काम कर रहा था और ये मॉड्यूल सोशल मीडिया के जरिए Jharkhand से ही अपने नेटवर्क को पूरे देश में फैलाने का काम कर रहा था। आप सोचिए Jharkhand से हो क्या रहा है। एक तरफ Jharkhand में यह संगठन राज्य में ही नहीं देश भर में इस्लामिक राज लाने की योजना पर काम करने वालों को एक साथ जोड़ने का, एक साथ लाने का काम कर रहे थे, तो दूसरी तरफ राज्य में मुसलमानों की आबादी बढ़ाने के लिए अवैध घुसपैठ को भी बढ़ावा दे रहे थे। साथ ही आदिवासी समाज की लड़कियों से निकाह करके उनकी जमीन पर कब्जा करने का भी काम कर रहे हैं। और इस LoveJihad में शादीशुदा व्यक्ति आदिवासी लड़कियों से निकाह करता है और जब इस LoveJihad में कभी कोई लड़की निकाह करने से इनकार कर देती है तो उसकी बेरहमी से हत्या कर दी जाती है। हाल ही में दोस्तों Dumka में एक आदिवासी लड़की के साथ दुष्कर्म करके पेड़ से लटका दिया गया। यही नहीं, Dumka में ही जब शाहरुख के निकाह के प्रस्ताव को अंकिता ने नहीं माना तो क्या हुआ था जानते हैं ना, कितना बवाल मचा था। शाहरुख हुसैन ने उस पर पेट्रोल डाला, जला दिया। राज्य के आदिवासी लड़कियों के साथ हो रहे LoveJihad में जिस तरह से दुष्कर्म किए जा रहे हैं उसकी HemantSoren सरकार को कितनी चिंता थी, आप खुद समझिए ना। वो इन सभी घटनाओं को एक सामान्य घटना मानकर यह कहकर रफा दफा करते रहे कि ये तो हर जगह होता है। अब आदिवासियों की अगर आपको इतनी चिंता है तो आपको आगे बढ़कर चीजों को बहुत गंभीरता से लेने की बात जरूरत थी ना। आप हल्का फुल्का या ये थोड़ी कह सकते हैं कि हर राज्य में होता है। और राज्य में मुस्लिमों की आबादी को बढ़ाने के लिए इस्लामिक संगठन एक तरफ LoveJihad के जरिए LandJihad की रणनीति पर काम कर रहे हैं तो दूसरी तरफ दलित और महादलित की जमीनों पर जबरदस्ती कब्जा कर रहे हैं। बहुत सारी कहानियां, बहुत सारी मीडिया रिपोर्ट, और इससे भी HemantSoren की सरकार को कोई फर्क नहीं पड़ा। और तो और उन्होंने राज्य में गौ व्यापार में लगे जो मुस्लिम है उनके लिए अपने पुलिस अधिकारियों को निर्देश दिया कि किसी भी गौ व्यापारी को परेशान न किया जाए। यहां तक कि गौ तस्करी में लगे लोगों ने अभी हाल ही में राज्य की एक मुलि-, महिला पुलिस अधिकारी को गाड़ी से कुचल कर मार डाला, और उसी गाड़ी से जिस गाड़ी में गायों की तस्करी हो रही थी।
और यह भी जान लीजिए कि राज्य में, राज्य से Bangladesh के लिए बड़े पैमाने पर गौ तस्करी खुलेआम चल रही है। Jharkhand में ही कभी-कभी जब राज्य की पुलिस ऐसे लोगों को पकड़ती है ना, तब पता चलता है कि HemantSoren की सरकार गौ तस्करी को किस तरह से फलने फूलने का मौका दे रही है। आप बहुत सारी चीजें करने की जरूरत नहीं होती, आप उससे अपने हाथ हटा लीजिए, अपने आप बढ़ने लगता है, फलने फूलने लगता है। और राज्य में इस्लामिक संगठन जहां हर तरह से राज्य में मुस्लिमों की आबादी और संस्कृति को बढ़ाने के लिए लगातार काम कर रहे हैं, वहीं राज्य में हिंदुओं और आदिवासियों की पूजा पाठ के दौरान हिंसा की घटना भी सामने आ चुकी है। ये किसी से छिपी हुई बात नहीं है। यही नहीं, धर्म के आधार पर यदि पूरे देश में कहीं कोई या दुनिया में भी विवादास्पद बयानबाजी होती है तो उसका र-, असर राज्य में पड़ता है। राज्य में हिंदुओं और आदिवासियों के खिलाफ हिंसा की खबरें भी सामने आ चुकी हैं। ऐसे में यदि पुलिस आदिवासियों की सुरक्षा के लिए आगे आती है तो क्या होता है, आपको ये रिपोर्ट दिखा रहा हूं। उन्हें भी पत्थरों से मार मारकर भगा दिया जाता है। अब तो यह हाल हो गया है कि राज्य के मुसलमान आदिवासी का दर्जा मांगने लगे हैं। आगे की कहानी बता रहा हूं, यही Jharkhand, आपको आदिवासियों की चिंता है ना, अब मुस्लिम बोल रहे हैं हमको आदिवासी का दर्जा दो, जबकि आदिवासी संगठन उन सभी को आदिवासी समाज से हटाने की मांग कर रहे हैं जो मुस्लिम बन गए हैं। लेकिन HemantSoren की इंडी अलायंस की सरकार क्या करने वाली है पता आपको? इन मुसलमानों को 10% आरक्षण देने के बारे में सोच रही है। इसके लिए तो HemantSoren ने SC, ST और OBC के आरक्षण के कोटे को 77% तक करने का विधेयक भी विधानसभा से पारित कर दिया, ताकि मुस्लिमों को पिछले दरवाजे से आरक्षण का लाभ दिया जा सके। आप देखते रहिए क्या-क्या खेल चल रहा है। HemantSoren आदिवासी समाज पर अत्याचार करने वाली आबादी का हर हाल में समर्थन कर रहे हैं। जिस राज्य की विधानसभा में, बड़े ध्यान से सुनिए, गिने चुने मुसलमान विधायक है, उस विधानसभा भवन में नमाज के लिए एक हॉल तक आवंटित कर दिया। कहां होता है, कहां है, किस राज्य में, बताइए जरा। ये Jharkhand में किया गया, आदिवासियों के लिए किया गया क्या? राज्य में इस्लामिक संस्कृति को सरकारी स्तर पर पोसने के लिए उर्दू को सरकारी नौकरियों की परीक्षा के लिए जहां वैकल्पिक भाषा की सूची में रखा, तो हिंदी और संस्कृत भाषा को इस सूची से हटा दिया। सिर्फ उर्दू को ही सरकारी मान्यता नहीं दी, बल्कि बल्कि सरकारी स्कूलों के नाम को भी उर्दू में करने की छूट दे दी। और इन स्कूलों में प्रार्थना भी इस्लामिक तरीके से करने की पूरी छूट दी गई है। HemantSoren ने Jharkhand में इस्लामिक संस्कृति को थोपने के लिए इन सरकारी स्कूलों में साप्ताहिक अवकाश को बदलकर जो रविवार से शुक्रवार को भी करने का खेल किया गया इन सरकारी स्कूलों में। और Jharkhand के गिरफ्तार मुख्यमंत्री HemantSoren जिस तरह से राज्य के इस्लामीकरण के एजेंडे को ढील दे रहे थे, इसका अंदाजा उनकी सोच से ही लग जाता है जब वो राज्य में भाजपा सरकार द्वारा बनाए गए एंटी कन्वर्जन कानून को बदलने की मंशा जाहिर करते हैं। ये सारा खेल चल रहा है और यही Jharkhand में। तब कभी नहीं कहा HemantSoren जी ने कि आदिवासियों के साथ अन्याय होता है। जब खुद भ्रष्टाचार के मामले में जेल में पहुंचे हैं तब आदिवासियों पर अत्याचार हो रहा है, इस बात को वो कहते हैं। तो कुल मिलाकर साथियों, इंडी अलायंस की पार्टियां सेक्युलरिज्म के नाम पर इस्लामिक संस्कृति को राज्यों और देश पर थोपने के एजेंडे पर काम करती है और इसीलिए सनातन संस्कृति का विरोध करने के लिए सनातन संस्कृति की परंपराओं और रीति रिवाजों का मजाक उड़ाया जाता है। यही कारण है कि श्री राम मंदिर की प्राण प्रतिष्ठा के 22 जनवरी के आयोजन में कोई भी इंडी अलायंस की पार्टी शामिल नहीं हुई और इसमें शामिल न होने का कारण यह बताया गया कि भारत धर्मनिरपेक्ष है, इसीलिए संविधान के हिसाब से प्राण प्रतिष्ठा में शामिल होना उचित नहीं है। लेकिन इंडी अलायंस से दोस्तों ये सवाल पूछा जाना चाहिए कि Jharkhand के मुख्यमंत्री HemantSoren किस संविधान के तहत Jharkhand पर इस्लामिक संस्कृति थोप रहे हैं। बहुत गहरे सवाल हैं दोस्तों। छोटी-छोटी चीजों में सारी परिस्थितियां बदल जाती हैं। अपने ऊपर जब भ्रष्टाचार का इल्जाम आता है या सबूत मिलने लगते हैं तो इनको याद आता है कि आदिवासी समाज के साथ गलत काम हो रहा है, लेकिन खुद जिस सरकार में है वहां क्या कर रहे हैं, ये सोचने की बात है, या किस प्रकार से ढील दे रहे हैं, ये सोचना जरूरी है। उम्मीद है दोस्तों कि Jharkhand को लेकर तमाम चीजें मैंने एक साथ आपके सामने रखने की कोशिश की और वो भी मीडिया रिपोर्ट के जरिए। आपको कैसा लगा जरूर बताइए और भी कुछ अपने विचार रखना चाहते हैं तो कमेंट कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, इस वीडियो को लोगों तक पहुंचाइए ताकि पता चले कि जो चीज़ें हो रही हैं वैसी एक्चुअल में है नहीं। और ये जो घंटी है उसको भी दबाना मत भूलिएगा। बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार, जय सिया राम।